दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे सिंह राशि 2024। 2024 ये नया वर्ष आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। आपके करियर राशिफल और लव राशिफल दोनों आपको दे दिए हैं। विस्तार से आपको बताया कि आपकी लाइफ में क्या कुछ हो सकता है और क्या कुछ होने वाला है, सब कुछ जाना हमने। लेकिन अब एक स्पेशल वीडियो जो मैंने आपको वादा किया था, ये हर साल मिलती है आपको एक स्पेशल वीडियो, इस बार 11 भविष्यवाणी के रूप में मिल रही है। तो सिंह राशि वालों यानी लियो साइन वालों, आपके लिए 2024 इस नए वर्ष की 11 बड़ी भविष्यवाणी, महत्वपूर्ण भविष्यवाणी जो आपके साथ सत्य साबित होकर के ही रहेंगी। मैंने बहुत कुछ बदलाव किए हैं जिससे आपकी लाइफ में इस वर्ष में ये चीज़ें होकर के ही रहें और ये एक एक बात एक्यूरेट हो, सही हो, उसके लिए और ज़्यादा सही आकलन से आपको ये चीज़ें बता रहे हैं। तो मैं कह सकता हूँ कि आपके साथ में ये होकर के ही रहेगा, क्योंकि ये गोचर के आधार पर तो है और गोचर जर्नल होता है, सामान्य होता है, लेकिन ये सामान्य से ऊपर इसलिए हो जाता है क्योंकि कुछ और बातें ऐड कर रहे हैं हम इनमें, तो वो आपको आगे पता चलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और बताते हैं कि सिंह राशि वालों के जीवन में 11 वो भविष्यवाणी जो 2024 में सत्य होंगी। अगर उन स्थिति में, उन परिस्थितियों में आप हैं, आप भी वो काम कर रहे हैं, तो आपके साथ में ये सत्य साबित होकर रहेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको ये बता दें कि आपकी ये जानकारी चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार है। मून साइन यानी कुंडली वाली राशि, उसी के अनुसार इसे देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि पता नहीं है तब नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं, लेकिन शर्त यही है कि चंद्र राशि के अनुसार देखें तभी सटीक होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अब सिंह राशि वालों, आपका सबसे पहला जो आपका सबसे पहली आपकी भविष्यवाणी है वो ये है कि आप, मैंने यहाँ पे नोट बना रखे हैं, सब नोट्स बना रखे हैं, तो उसमें क्या होता है, एक एक पॉइंट मैंने लिख रखा है कि आपके साथ में ये होगा और पूरी गणना की है। अब पूरी गणना तो आप सुनना नहीं चाहेंगे, नहीं तो आप में से कुछ लोग, एक परसेंट लोग सुनना चाहते हैं, बाकी निन्यानवे परसेंट तो मुझे ये कहेंगे कि मुझे ज्योतिष थोड़ी सीखनी है या वो नहीं करना, ये नहीं करना, बहुत सारे कमेंट्स आते हैं। तो मेरा भी आपको यही है कि आपको बस केवल और केवल पॉइंट की बात बताएंगे। तो सबसे पहले सिंह राशि वालों, आपको एक सच्चा प्यार करने वाला व्यक्ति मिलने वाला है इस 2024 में। सच्चा प्यार आपको जो है बहुत ही ज़्यादा सच्चा प्यार मिलने वाला है अप्रैल के महीने में और अगस्त के महीने में। बहुत सच्चा प्यार करने वाला, ऐसा प्यार जिसके साथ में आप जुड़ करके ऐसा लगे आपको कि हाँ यही आपकी दुनिया है, अगर आपकी कुंडली में राहु तृतीय, एकादश, पंचम, नवम इनसे संबंध नहीं बनाए हैं तो 100% तय है कि आपकी ये व्यक्ति के साथ में रिश्ता बहुत लंबा चलेगा। और उसके अतिरिक्त अगर कुंडली में Love Marriage योग हैं तो 100% इसी व्यक्ति से आपकी Love Marriage होगी जो इन महीनों में आपको मिलने वाला है। अब बात करते हैं दूसरी भविष्यवाणी। दूसरी भविष्यवाणी है जून के महीने में बहुत बड़ा धन लाभ आपको होगा और ये धन लाभ जो है आपको वो कई जगहों से होगा, कई जगहों पे आप, आपने सोचा ना हो, आपने कल्पना नहीं की हो, वहां से भी आपको धन प्राप्त हो जाए। तो बड़ी मात्रा में जून में अलग-अलग एक से अधिक आय के स्रोत से आपको धन प्राप्त होगा। बात करते हैं तीसरी भविष्यवाणी। तीसरी भविष्यवाणी है मैरिड लाइफ में आपके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी और मैरिड लाइफ में इतनी प्रॉब्लम होगी, इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होगी कि आपके पार्टनर आपके साथ लॉयल नहीं होंगे और ये पूरा वर्ष ही आपको कई बार ये दिखाएगा कि आप जो है अपने पार्टनर को चीट करते हुए देख रहे हैं, वो उनकी गलतियों को माफ़ करते जा रहे हैं आप, और बहुत बार आपने ये सारी चीज़ें नोटिस करी, इस तरीके की चीज़ें देखी। और अगर ऐसी स्थिति में आप अगर महिला हैं तो खास करके ये चीज़ आपके साथ होकर के ही रहेगी। पुरुष हैं तो एक बार को ना भी हो, लेकिन महिला हैं तो ज़रूर होगी। अब बात करते हैं चौथी भविष्यवाणी। चौथी भविष्यवाणी है कि फरवरी के महीने में आपको कोई महिला जो है, महिला मित्र, आप पुरुष हैं तो महिला, महिला है तो पुरुष, लेकिन ज़्यादातर चांस में महिला ही है, तो आप कोई लेडीज़ के चक्कर में फंसेंगे। और ख़ास करके आप कोई अधिकारी हैं, उच्च स्तर के अधिकारी हैं, अपना कोई अपना एक व्यक्तित्व है, अपना एक चरित्र है, अपना एक कैरेक्टर है, और उसको अपने आप को बदनाम करवा लेंगे, आप अपनी छवि खराब करवा लेंगे। कोई महिला आपको फंसा सकती है, ब्लैकमेल कर सकती है, ये भी एक बड़ी संभावना है, लेकिन ज़्यादातर स्थिति बदनामी की बन रही है। फरवरी में सावधान रहने की ज़रूरत है। अगर गलत कुछ कार्य करते हैं, जैसे कि अफेयर बना लिया किसी अपने कर्मचारी को, आप अधिकारी हैं बड़े और वहाँ पे कर्मचारी को या कलीग को, किसी को अपने रिलेशनशिप में या किसी तरीके से कैसे भी टाइम पास के रूप में यूज किया, वो आपके लिए घातक साबित होगी। अब बात करते हैं पांचवी भविष्यवाणी। पांचवी भविष्यवाणी जो है वह है दिसंबर के लास्ट में जाकर के होगी। दिसंबर के लास्ट में आपका कोई बड़ा सपना पूरा हो या मकान या वाहन का सपना पूरा हो जाए, तो एक बड़ी भविष्यवाणी ये है। छठवीं भविष्यवाणी की बात करते हैं तो छठवीं भविष्यवाणी ये है कि मेहनत का पैसा अगर किसी ने रोक रखा था, आपका मेहनताना किसी ने रोक रखा था, नहीं दिया था, आपके, आपको, आपने किसी कंपनी में काम किया या किसी व्यक्ति के नीचे काम किया और उसने आपका पैसा नहीं दिया, आप चाहे कोई भी काम करते हैं, आप ट्रक ड्राइवर हैं और ट्रक चलाया एक महीने किसी का, तो उसका उसने पैसा होल्ड कर रखा है कि अभी नहीं देंगे, दे देंगे दे देंगे, इस तरीके से कर रहा था, तो बरसों का पैसा भी अटका हुआ आपको मिल जाएगा, आपके मेहनताना मिल जाएगा आपको। तो आप चाहे वो छोटे स्तर के पैसे हों चाहे बड़े स्तर के, मतलब किसी भी तरीके, लेकिन आपकी मेहनत का पैसा है वो आपको मिलेगा ज़रूर इस वर्ष में, और ये होके रहेगा। सातवीं भविष्यवाणी है, और ये सातवीं भविष्यवाणी तब सिद्ध होगी, तब सही होगी जब आपकी कुंडली में शनि जो है लग्न से, त्रिकोण से या फिर किसी भी प्रकार से वो केंद्र में है, तो ये सत्य होगी। क्या है? कोर्ट कचहरी के कार्यों में अत्यधिक विलंब होगा। वैसे तो नॉर्मली ये 99% आपकी कुंडली में कैसे भी शनि हो तब भी हो गई, होगी ही होगी ये प्रॉब्लम, लेकिन अगर ऐसे शनि आपके जो मैंने बताया केंद्र में या लग्न से संबंध बनाए हुए या त्रिकोण से, तो ऐसी स्थिति में 100% आप अपने कोर्ट कचहरी के कार्यों में इतने परेशान हो जाएंगे, क्योंकि जो काम आप चाहते हैं कि 10 दिन में हो जाए वो 50 दिन में भी नहीं होगा, ये बड़ी प्रॉब्लम होगी। अब बात करते हैं आठवीं भविष्यवाणी। आठवीं भविष्यवाणी, आठवीं महत्वपूर्ण भविष्यवाणी, आपके चरित्र पर बहुत बड़ा दाग लग सकता है, और ये दाग आपका कोई अपना ही लगा सकता है, कोई बहुत ही खास, और ये सितंबर के महीने में ऐसा होगा। सितंबर के महीने में आपके चरित्र पर दाग का मतलब समझ रहे हैं आप कि आपका कोई अपना ही आपको बदनाम कर दे, और ये जो दाग है वो किसी अफेयर के चक्कर में नहीं होगा, ये जो है वो आपकी लाइफ पर ही होगा एक तरह से, कि आपका एक अच्छा व्यवहार है, अच्छा बर्ताव है, आप सोसाइटी में एक इज्जत है, वो गिराने की कोशिश करेगा कोई आपका अपना। आप पर कोई चार सौ बीसी का ही कोई आरोप लगा दे, कुछ भी कर दे, तो इस तरीके की चीज़ें आप देखने को आपको मिलेंगी। लोग आपकी या कोई अपना ही आपकी बुराई कर रहा है, बदनाम कर रहा है, इस तरीके की चीज़ें आपको सितंबर में देखने को मिलेंगी। अब बात करते हैं नौवीं भविष्यवाणी। नौवीं भविष्यवाणी है शराब, ठेका इत्यादि या नशा इत्यादि से संबंधित व्यापार आप करते हैं, सिगरेट इत्यादि की कंपनी चलाते हैं, शराब इत्यादि करते हैं, शराब इत्यादि का व्यापार करते हैं, तो बार इत्यादि चलाते हैं, उनसे संबंधित काम, जो भी नशे से संबंधित काम करते हैं, उन लोगों को बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। और जितना कारोबार आप करेंगे इस वर्ष में, वो शायद आपने बीते पाँच साल में भी ना किया हो। तो पाँच साल की कमाई जितनी की हो उतनी एक साल में ही आपको मिल जाए या उससे अधिक मिल जाए, तो आप मालामाल होने वाले हैं, करोड़ों का आपको कारोबार मिलने वाला है, लाभ बहुत होगा। अब बात करते हैं दसवीं भविष्यवाणी। दसवीं भविष्यवाणी है कि आपका राजनीतिक करियर बहुत ऊंचाई पकड़ेगा, बहुत बड़ा लाभ मिलेगा राजनीति के क्षेत्र में। और राजनीति की स्थिति इतनी मजबूत होगी जून से अगस्त तक, वैसे जून और अगस्त में दोनों, लेकिन जून से अगस्त तक इतनी मजबूत होगी कि आपने सोचा ना हो। जहां आपके प्रमोशन हो रहे हैं राजनीति में, एक टिकट इत्यादि मिल गया, चुनाव लड़ रहे हैं, विधायक बन गए इत्यादि बहुत सारी चीज़ें, मतलब आपका प्रमोशन है, आपकी उच्च सफलता के योग बन रहे राजनीतिक करियर के लिए। अब बात कर लेते हैं ग्यारहवीं यानी कि लास्ट भविष्यवाणी अप्रैल के महीने में। ये थोड़ी बहुत छोटी है लेकिन ये बहुत ज़रूरी है, ये उन लोगों के लिए ज़रूरी है, वैसे तो सबके लिए ज़रूरी है। ये प्रॉब्लम जिसको हो जाए ना वो परेशानी रहता है। यौनांगों में एलर्जी, यौनांगों से संबंधित कोई एलर्जी, स्किन प्रॉब्लम, ये बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ेगी अप्रैल के महीने में। तो इससे बचने के लिए भी पहले से तैयार रहना होगा आपको, किसी प्रकार की ऐसी कोई गलती ना करें जिससे आपको स्किन प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़े। तो इसके लिए पहले से अपने जैसे गीले कपड़े ना पहने इत्यादि जो भी सुविधाजनक जो भी चीज़ें आपको पता हों वो आप करिए, इससे बचिए। तो ये ग्यारह भविष्यवाणी है जो आपकी लाइफ को मार्गदर्शित करेंगी और अगर आप इनसे संबंधित क्षेत्रों में कार्य करते हैं, इनसे संबंधित कार्यों में फंसे हुए हैं, तो आपके साथ में निश्चित ही ये भविष्यवाणी सत्य साबित होकर रहेंगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपने हमारा करियर राशिफल 2024 नहीं देखा है, लव राशिफल 2024 नहीं देखा है, तो वेट किस चीज़ का है, आपको लिंक मिल जाएगा कमेंट बॉक्स में, पिन कमेंट चेक करें, वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा दोनों वीडियो का, वहाँ से जा करके अपना वीडियो देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।